फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी स्वादिष्ट और मुंह में घुल जाने वाली burfi की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाने के लिए आपको ना तो मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही कोई चाशनी बनाने का झंझट, और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये वाली जो burfi है बनकर तैयार हो जाती है। खाने में बहुत टेस्टी बनती है, बनाना इसको बिल्कुल आसान है। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इस burfi को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक ग्लास लिया है दूध। आ, ये वाला जो गिलास है ना, ये ढाई सौ एम एल का है और फुल फैट milk है, दूध कच्चा है। तो अभी हम इसको एक बार अच्छी तरह से उबाल आने देंगे। आपने ना दूध में चाहे उबला भी हो उसको एक बार दोबारा से उबाल आने देना है, अच्छी तरह से गर्म होने देना है। और गैस का फ्लेम है जो हम मीडियम टू हाई रखेंगे, इसको लगातार चलाते रहेंगे। जैसे ही दूध में एक उबाल आ जाता है ना, इसके बाद इस वाले चम्मच से दो चम्मच हम इसमें डालेंगे चीनी। जो नॉर्मली घर में हम चम्मच यूज़ करते हैं ना चावल वगैरह खाने के लिए, वही वाला चम्मच है। तो दो चम्मच हमने इसमें चीनी डाल देनी है। और चीनी डालने के बाद आपने इसको तब तक लगातार चलाते हुए पकाना है जब तक ये अच्छी तरह से गाढ़ा नहीं हो जाता। आपने ना इसको चलाना छोड़ना नहीं है, धीरे धीरे इसका टेक्सचर है जो चेंज होता जाएगा, तो इसको लगातार ऐसे चलाते रहना है। और ये देखिए कुछ ही टाइम में दूध है जो पहले से गाढ़ा होना शुरू हो गया। और जब हम दूध में चीनी डालते हैं ना, तो उससे जैसे जैसे हम इसको एक पकाते जाते हैं ना, जैसे कंडेंस milk होता है ना, वैसा इसका कलर भी आ जाता है। ये देखिए हल्का येलोइश सा कलर इसका हो गया। और जैसे जैसे आप दूध को पकाते जाओगे ना, ये देखिए साइडों से इस तरह से ये गाढ़ा होता जाएगा ना, जो कढ़ाई पे लगता है उस खुरचन को भी आपने उतारते जाना और इसमें मिलाते जाना है। इससे ना बिल्कुल इसका जो एक टेक्सचर है वो rabdi वाला आ जाएगा। और अभी देखिए दूध पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, तो अब हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे। जब ये इतना गाढ़ा हो जाएगा ना, इसकी क्वांटिटी इतनी रह जाएगी, तो आपने गैस का फ्लेम है जो बंद कर देना। और मैं ना ठंडा होने के बाद आपको दिखाऊंगी इसकी एक्चुअल में क्वांटिटी कितनी है और इसका टेक्सचर किस तरह से आ गया है। ये देखिए, देखकर ही आपको पता चल रहा होगा, बहुत ही क्रीमी सा इसका एक टेक्सचर आ चुका है। तो अभी हम इसको रखते हैं साइड पे। अब हमने एक मिक्सर ग्राइंडर लिया और इसमें हम दस से पंद्रह डालेंगे काजू। आप चाहें तो काजू की क्वांटिटी है जो बढ़ा भी सकते हैं। तो हमने दस से पंद्रह इसके लिए काजू और आधा कप हमने लिया चीनी। अगर आप मीठा कम पसंद करते हैं ना, तो इसमें से दो से तीन चम्मच चीनी कम भी कर सकते हैं और थोड़ी सी ज़्यादा भी। दो हमने इसमें डाल दी है हरी इलायची। और अभी हम इसको अच्छी तरह से पीस कर इसका एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली इसका जो पाउडर बन जाता है। और इस तरह से आपने ना इसको अच्छी तरह से पीस लेना है, इसमें जो चीनी के दाने से है ना वो नहीं रहने चाहिए। और ये देखिए इसको हमने इस तरह से पीस लिया है। अब हम दोबारा से जो कढ़ाई गैस पे रखेंगे और उससे पहले ना मैं आपको एक बार टेक्सचर दिखा देती हूँ जो हमने मिक्सचर बनाया था ना दूध का। ये देखिए अब ठंडा होने के बाद ये ऐसा हो चुका है। तो अब हमने कढ़ाई गैस पे रख दी है। अब हम इसमें एक कप डालेंगे चावल का आटा। चावल का आटा जो बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएगा। और इसको हमने ना गैस के लो फ्लेम पे पहले पाँच से छः मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करना है। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम कम रखना है, क्योंकि हमने इस mithai का कलर ज़्यादा चेंज नहीं होने देना। अगर आप गैस का फ्लेम तेज़ कर दोगे ना तो एकदम से ये आटा जलना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत ही जल्दी जो चावल का आटा ना वो रोस्ट होने लग जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, गैस का फ्लेम कम रखिएगा और इसको लगातार ऐसे चलाते रहना है।
जब हम गैस के लो फ्लेम पे आटा को भूनते हैं ना, आटा है या बेसन है, उसमें कच्चापन भी नहीं रहता और वो अच्छी तरह से रोस्ट भी हो जाता है। तो अभी हम देखिए इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए पहले पाँच से सात मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और अभी आपको शायद कैमरा में पता चल रहा होगा हल्का सा इसका कलर है जो वो पहले से चेंज हुआ है। तो जब आप इसको पाँच से सात मिनट के लिए ऐसे ड्राई रोस्ट कर लोगे ना, उसके बाद हम इसमें डालेंगे देसी घी। तो ये वाले मैं इस चम्मच से देखिए इसका नाप ले रही हूँ, तीन चम्मच हम इसमें देसी घी डालेंगे। अगर हमें लगेगा ना मिक्सचर सूखा है तो बाद में हम थोड़ा सा घी इसमें और ऐड करेंगे, लेकिन शुरू में हमने इतना ही घी इसमें डालना है। और घी डालने के बाद हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए और रोस्ट करेंगे। जैसे हमने पाँच से सात मिनट इसको पहले भून लिया ना, तो उसके बाद हमने इसमें घी डाल दिया। घी डालने के बाद हम इसको है जो पाँच से छः मिनट के लिए और रोस्ट कर लेंगे। इतने टाइम में जो टोटल दस से बारह मिनट में ये आटा है ना अच्छी तरह से रोस्ट हो जाता है। तो अभी हमने देखिए घी को भी इसमें मिला दिया और मिक्सचर मुझे अभी काफ़ी सूखा लग रहा है तो मैं इसमें जो थोड़ा सा घी और ऐड करूँगी। तो अभी हमने देखिए इसमें एक चम्मच देसी घी है जो और डाल दिया है और इस घी को भी इसमें अच्छी तरह से मिला देते हैं। और अभी देखिए आपको ना इसका जो आटे का कलर है वो पता चल रहा होगा, हल्का सा जो लाइट ब्राउन सा ये हो गया, पहले से थोड़ा सा इसका कलर है जो चेंज हुआ है। तो अभी हम घी को इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे और क्योंकि ये चावल का आटा है जो हमने 10 से 12 मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है तो ये अच्छी तरह से ये जो पक चुका है, इसमें कच्चापन बिल्कुल नहीं है। तो अभी हम इसमें डालेंगे जो हमने चीनी पीस कर रखी हुई थी और काजू पीस कर रखे हुए थे ना, उनको हम इसमें मिला देंगे। और गैस का फ्लेम है जो इस टाइम पे भी लो रहेगा। आ, आपने ना पूरे प्रोसेस में ही आटे को भूनते टाइम गैस का फ्लेम है जो लो रखा है। तो जैसे ही आप इसको में चीनी को अच्छी तरह मिक्स कर लोगे ना, उसके बाद हमने जो दूध रखा हुआ था ना rabdi जैसा बनाकर वो इसमें डालेंगे। और अब देखिए इसका ठंडा होने पे टेक्सचर बिल्कुल ही ये गाढ़ा हो चुका है, काफ़ी थिक हो गया है। और ये बिल्कुल ना इसमें हमारी mithai को इतना दूध ये जो एक मावा जैसा टेक्सचर दे देगा। तो इसी तरह से हम इसको भी इसमें मिला देंगे। और इसके बाद आपने इसको ज़्यादा देर नहीं पकाना, बस इसको जैसे ही इसमें अच्छी तरह से मिला दोगे ना, ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना, नहीं तो बहुत ही सूखा सूखा सा ये आपका मिक्सचर हो जाएगा। तो अभी ये देखिए हमने इसमें अच्छी तरह से मिला दिया और ऐसे लग रहा है ना जैसे मावा की burfi बनाकर हम तैयार कर रहे हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। और अब आपने जिस भी थाली या ट्रे में burfi जमानी है उसको घी या ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। और मैं इसमें लगा रही हूँ बटर पेपर, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप ऐसी burfi को जमा दीजिए। और इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा है जो घी लगा दूंगी। बटर पेपर लगाने से ना burfi बहुत ही ईजिली निकल आती है। तो अब हम जो burfi वाला मिक्सचर है वो इसमें डालकर उसको अच्छी तरह से फैला देंगे। तो अभी ये देखिए पहले हमें मिक्सचर थोड़ा सूखा सूखा सा लग रहा था ना, अब देखिए इसने घी रिलीज़ करना शुरू कर दिया और ऐसे लग रहा है जैसे इसमें हमने काफ़ी सारा घी है जो डाला है। तो बहुत ही सॉफ्ट ये देखिए देखकर आपको पता चल रहा होगा हमारी burfi का जो मिक्सचर है वो तैयार हुआ है।
तो इस तरह से ना हम इसको चम्मच से दबाकर अच्छी तरह से सेट कर देंगे। अब अगर आप चाहें तो इसके ऊपर इसी टाइम पे बारीक कट करके पिस्ता और बादाम की कतरन भी लगा सकते हैं। जैसे भी आपको अच्छा लगे, आप चाहें तो इसके ऊपर काजू लगा सकते हैं। मैं इसको 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दूंगी सेट होने के लिए, उसके बाद हम इसको निकालेंगे। तो ये मैंने ना इसको 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था, 15 मिनट के बाद निकाला और ये देखिए burfi हमारी अच्छी तरह से जमकर तैयार हो गई है। इसका ना बहुत ही वाइट वाइट सा कलर आया था, मेरे फ़ोन में आ, कुछ डिफेक्ट आ गया, प्रॉब्लम है, तो एक्चुअल कलर ये इसमें कैच नहीं कर रहा। तो ये मैंने इसके ऊपर जो सिल्वर वर्क लगा दिया है, ये भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगा सकते हैं, अदरवाइज़ जैसे मैंने आपको बोला आप ड्राई फ्रूट से भी इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। अब हम इसके पीसीस कट कर लेते हैं और ये देखिए पीस कट करने से ही ना आपको पता चल जाएगा कि कितना स्मूथ, कितना सॉफ्ट सा इसका जो टेक्सचर आया। और पीस आप जैसे भी चाहें, जितने साइज़ के चाहें कट कर सकते हैं। ये मैंने पहले इस पर निशान लगा लिए थे, उसके बाद हम पीसेस इसके कट कर रहे हैं और साइड से थोड़ा सा इसको क्लीन कर देते हैं। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारी जो burfi है वो बनकर तैयार है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये वाली burfi है जो बनकर तैयार हो जाती है और आ, इतने इंग्रेडिएंट्स से देखिए इतनी क्वांटिटी में ये burfi बन चुकी है। और मैं इसके ऊपर अब लगा रही हूँ बादाम। बादाम को मैंने बीच में से कट किया और अभी मैं आपको तोड़कर ना इसका टेक्सचर भी दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल मावा की burfi की तरह ये burfi बनकर तैयार हुई है। बहुत ही प्यारा इसका कलर आया है। जब मैंने आपको तोड़ते हुए ये burfi दिखाई है ना, तब हमने इसको नेचुरल लाइट में ये वाली वीडियो शूट की थी, तो अंदर ना रूम की लाइट में जो इसका एक्चुअल कलर आया नहीं, बहुत ही प्यारी ये वाली burfi है जो बनकर तैयार होती है। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।